हेलो my YouTube family, कैसे हो आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे। तो फ्रेंड्स, आज मैं आपको Pineapple फ्लेवर का डिज़ाइन शेयर करने जा रही हूँ आपके साथ। कुछ डिफरेंट कलर के साथ डिज़ाइन तो मैं पहले भी इस टाइप की बना चुकी हूँ, तो प्लीज़ वीडियो को एंड तक देखिएगा और चैनल पर जो लोग नए हैं चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा, क्योंकि चैनल नया है तो प्लीज़ आप लोग थोड़ा सा सपोर्ट करिएगा। तो फ्रेंड्स, जिनको ये केक चाहिए था उन्होंने दो केक का ऑर्डर दिए थे मुझे। एक उन्होंने उनको रात में बारह बजे एक दिन पहले चाहिए था और ये जिस दिन उनको चाहिए था मैं उसी दिन ये बना रही हूँ। तो एक उनको बेंटो केक चॉकलेट चाहिए था और एक ये Pineapple हाफ़ के जी का जिस दिन बर्थडे था उस दिन चाहिए था। जो बेंटो केक Chocolate Cake था वो उनको रात में बारह बजे चाहिए था, तो एक दिन पहले मैंने वो बना के दिया था। बट उस दिन काफ़ी ज़्यादा मैं बिज़ी थी, मतलब बिज़ी मीन्स उस दिन बारिश बहुत हो रही थी और काफ़ी ज़्यादा मतलब लाइट आ जा रही थी, तो इस वजह से आ, मैं जो है वीडियो नहीं शूट कर पाई। उस दिन मैं थोड़ा मार्केट भी चली गई थी, तो इस वजह से थोड़ा सा टाइम ना मिलने की वजह से आ, मैंने वो वीडियो नहीं शूट किया है। तो बस उसका लास्ट में मैंने केक कैसा बनाया उसकी क्लिप मैं ऐड कर दूँगी बेंटो केक वाले की। तो ये मैंने साढ़े पाँच इंच की टिन में 180 ग्राम वनीला प्रीमिक्स लेके और उसमें हल्का सा एक चम्मच ऑयल डाल के और पानी के साथ उसमें मैंने एमल्शन डाल दिया था और अच्छे से मैंने उसको बेक कर लिया था। बेक करने के बाद ठंडा होने के बाद उसको अच्छे से डीमोल्ड कर लिया था। फिर हम जैसे अपनी व्हिपिंग क्रीम को अपना मेल्ट करके जैसे हम उसको बनाते हैं वैसे बना लिया था। उसके बाद फिर हमने केक को जो है डीमोल्ड करने के बाद थ्री लेयर में उसको मैंने कट किया। कट करने के बाद बस मैंने अपना बोर्ड रखा, जैसे हम अपना असेंबल करते हैं केक को वैसे ही मैंने इसको सारा असेंबल कर लिया है। अब हम इसको इसमें जो है क्रीम को लगा के अच्छे से इसकी हम आइसिंग करेंगे। आइसिंग में बहुत ही परफेक्शन होना चाहिए, बहुत ही मतलब ऐसा लगे कि हाँ बहुत प्रोफेशनल वाला हम वर्क करते हैं, तो उसके अकॉर्डिंग आप बहुत ही टाइम लेके इसमें जो है आप अच्छे से क्लीन कर लें। और अगर आप एक बिगिनर हो तो आप पाइपिंग बैग में ये वाला जो है पाइपिंग बैग में क्रीम लेके ये वाला प्रोसेस करें, उससे बहुत ही जल्दी और बहुत ही इजी तरीके से क्लीन हो जाता है। तो बस मैंने अपने स्क्रैपर से इसको अच्छे से क्लीन कर दिया है। अब मैं पैलेट नाइफ़ लूँगी और पैलेट नाइफ़ को आप बार बार पोंछ के ही यूज़ करें। इससे क्या होगा कि आपका जो टॉप का सरफेस है उसमें एजेस बहुत अच्छी आएंगी और आपकी क्रीम पैलेट नाइफ़ की अगर क्लीन रहेगी तो वो क्रीम आपके सरफेस पे जो बीच में जब हम पैलेट नाइफ़ अपनी तरफ को खींच के लाते हैं तो वहाँ पे वो नहीं लगेगी। तो आप देख सकते हो मैंने कैसे क्लीन किया। अब इसको हम साइड का जो क्रीम है वो भी क्लीन कर लेंगे। अब मैंने क्या किया, थोड़ी सी क्रीम में बहुत ही हाफ ड्रॉप से भी कम जितना मैंने लिया है पर्पल कलर, थोड़ी क्रीम थी इस वजह से।
अगर आपकी क्रीम ज़्यादा है तो आप वन ड्रॉप ले सकते हो। फिर मैंने उसको अच्छे से मिक्स कर लिया है। मिक्स करने के बाद जो हमारा हल्का सा ट्विस्ट वाला जो रोजेट वाला नोज़ल होता है, मैंने आपको फ़ोटो में दिखा दिया है। ये वाला मैंने नोज़ल लिया है, इसमें कोई नंबर नहीं पड़ा हुआ है। अब इससे मैंने इस पर पाँच रोजेट बना दिए हैं। आप चाहो तो चार या छः भी बना सकते हो, वो आपके केक के साइज़ के अकॉर्डिंग जैसा भी सूटेबल हो आप बना सकते हो। फिर जो क्रीम बची थी फिर उसको मैंने निकाला, उसमें थोड़ी सी और क्रीम ऐड करी और थोड़ा सा मैंने उसमें कलर और ऐड किया। जो कलर मैंने पहले यूज़ किया था उससे एक नंबर मैंने इसको डार्क बनाया। अब जो क्रीम बची है, मैं सोच रही थी पहले इसी से बना दूँ पूरा, फिर मैंने सोचा नहीं थोड़ा सा दो तीन तीन कलर हो जाएंगे तो और अच्छा लगेगा। तो मैंने सोचा चलो ये क्रीम ज़्यादा है तो इसका क्या करूँ, मैं नीचे जो है पूरा बॉर्डर लगा देती हूँ। इसी से मैंने फिर क्या किया, पूरा बॉर्डर बना दिया। और बॉर्डर बनाने के बाद जो भी मेरी क्रीम बची थी उसमें मैंने फिर क्या किया, पिंक कलर डाल दिया। क्रीम काफ़ी मेल्ट होने लगी थी बट मैंने जैसे तैसे पूरा बॉर्डर कंप्लीट कर दिया था। यहाँ पे आप देख सकते हो हल्की सी मेल्टेड है। फिर उसके बाद क्योंकि हाथ की गर्मी से क्रीम पाइपिंग बैग में काफ़ी जो है मेल्ट होती है। फिर जो क्रीम बची थी हल्की सी बची थी, ज़्यादा नहीं बची थी। फिर उसमें मैंने पिंक एमल्शन डाला, जो कि स्ट्रॉबेरी एमल्शन मैं यूज़ करती हूँ पिंक कलर के लिए। फिर उसको डालने के बाद हल्का सा पिंकिश पर्पल कलर आ गया, तो काफ़ी सुंदर लग रहा था देखने में। फिर मैंने उससे जो ये मोदक वाला नोज़ल होता है ये वाला लिया, ये मुझे बहुत अच्छा लगता है इससे डिज़ाइन बनाना। तो बस मैंने ये वाला नोज़ल लिया और ऐसे जैसे मैं ड्रॉप्स डिज़ाइन बना रही हूँ ऐसे करके मैंने पूरे में डिज़ाइन बना दिया। और जहाँ जहाँ स्पेस खाली था वहाँ पे भी मैंने इसी से सारा डिज़ाइन कंप्लीट कर दिया। अब बीच में काफ़ी सूना लग रहा था तो मैंने क्या किया, पर्ल्स के मेरे पास जितने भी साइज़ थे उसमें से दो तीन साइज़ लेके, चार साइज़ लेके मैंने पूरे केक के सेंटर पे मैंने पूरा स्प्रिंकल कर दिया। तो केक दिखने में काफ़ी सुंदर लग रहा था। और जो छोटे वाले बिल्कुल ज़ीरो साइज़ वाले हैं वो मैंने लेके फ्लावर के ऊपर थोड़े से डाल दिए थे, तो काफ़ी सुंदर लग रहा था। फिर केक में थोड़ा सा मुझे शाइन लानी थी तो मेरा जो मेरा जो सिल्वर डस्ट होता है स्प्रे वाला, मैंने उसको क्या किया, उससे भी मैंने पूरे केक पे थोड़ा सा स्प्रे कर दिया। तो लुक वाइज काफ़ी शाइनी शाइनी सा लग रहा था, काफ़ी सुंदर सा लग रहा था। तो बाद में जब केक मेरा कंप्लीट हुआ तो बहुत ही मतलब काफ़ी प्रिटी सा लग रहा था। और ये एक बर्थडे गर्ल थी, लड़की है जिनका बर्थडे था, वो लड़की है, तो मैंने सोचा कि ये कलर कॉम्बिनेशन में लगाऊंगी तो काफ़ी सुंदर लगेगा। मैंने उनसे बोला भी था आप चाहो तो मुझे केक का डिज़ाइन शेयर कर दो, बट उन्होंने नहीं शेयर किया। आ, फिर देखिए ये रहा मेरे केक का फाइनल लुक। अब आपको ये वाला केक कैसा लगा इसका भी मुझे कमेंट करके बताइएगा। और नेक्स्ट मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ उन्हीं का बेंटो केक जो बारह बजे के लिए चाहिए था। ये रहा बेंटो केक का डिज़ाइन। तो मैं मैंने अब जो है बेंटो केक तो मैं काफ़ी पहले से बना रही हूँ, बट मैं बड़े बॉक्स में देती थी, बट अब मैं बेंटो बॉक्स भी ले आई हूँ। तो चलिए मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, bye bye and take care.